नमस्कार छात्रों, हम आज कर रहे हैं बाजार दर्शन क्लास ट्वेल्थ का पुस्तक से कवि कविता है और इसके एमसीक्यू ये तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है क्योंकि लगभग 45 एमसीक्यू क्वेश्चन है। आशा करता हूँ ये आपके एग्जाम में हेल्प करेगा और आपके लर्निंग में भी हेल्प करेगा। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो उनको लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। शुरू करते हैं पहला एमसीक्यू पार्ट वन का। जैनेन्द्र कुमार जी का निधन कब हुआ था? सन 1956 ईस्वी में, सन 1988 ईस्वी में, सन 1977 ईस्वी में या सन 1955 ईस्वी में? और इसका सही जवाब है सन 1988 ईस्वी में, 1988। जैनेन्द्र कुमार जी को कब मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार के रूप में प्रतिष्ठा मिली थी? सन 1917, सन 1916, सन 1940 या सन 1905? तो बच्चों, अब इसमें जब ऑप्शंस आते हैं तो ना हर एक ऑप्शन के साथ साथ मैं आपको कुछ सिखा भी दूंगा। सन 1905 में जैनेन्द्र जी का जन्म हुआ था, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकती। सन 1917 में वो केवल 12 वर्ष के हो सकते हैं, तो वो भी नहीं हो सकती। 1916 में भी नहीं हो सकती। तो 1940 में वो लगभग वो 35 वर्ष के थे, जो एक एज है जिसमें उनको हम सोच सकते हैं कि कुछ उन्होंने किया होगा। तो इसका सही जवाब है सन 1940 ईस्वी, गेस करने के लिए। जैनेन्द्र कुमार जी का जन्म कब हुआ था? मैंने आपको अभी बताया उस वाले पिछले एमसीक्यू में। ऑप्शंस हैं 1918, 1917, 1916 या 1905। आंसर है सन 1905। जैनेन्द्र कुमार जी द्वारा रचित कहानी संग्रह कौन सा है? एक रात, त्याग पत्र, सोच विचार या इनमें से कोई नहीं? और सही जवाब है एक रात। जैनेन्द्र कुमार जी द्वारा रचित उपन्यास कौन कौन सा है? मुक्तिबोध, त्यागपत्र, परख या ये सभी? तो बच्चों, ये तीनों के तीनों ही उनके रचित उपन्यास हैं, यानी कि उपरोक्त सभी। जैनेन्द्र कुमार जी ने किसके माध्यम मनोवैज्ञानिक कथा धारा का प्रवर्तन किया था? निबंधों के माध्यम से, उपन्यासों के माध्यम से या कहानियों के माध्यम से या ए और बी? इसमें ए ऑप्शन है उपन्यासों और बी ऑप्शन है कहानियों। तो सही जवाब है उपन्यासों और कहानियों के माध्यम दोनों से। जैनेन्द्र कुमार जी को किस उपन्यास से प्रतिष्ठा मिली थी? सुनीता से, त्यागपत्र से, परख से या कल्याणी से? सही जवाब है त्याग पत्र से।
बाजार दर्शन निबंध में किसका दुर्लभ संयोग देखा जा सकता है? साहित्य सुलभ लालित्य का, गहरी वैचारिकता का, या साहित्य सुलभ और गहरी वैचारिकता का दोनों का, या इनमें से किसी का नहीं? सही जवाब है साहित्य सुलभ लालित्य और गहरी वैचारिकता दोनों का, ए और बी। बाजार दर्शन कृति के रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद, धर्मवीर भारती, जैनेन्द्र कुमार या गजानन मुक्तिबोध? सही जवाब है जैनेन्द्र कुमार। भारत सरकार द्वारा जैनेन्द्र जी को कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? साहित्य अकादमी, पद्म भूषण, भारत भारती या पद्म भूषण? तो बच्चों इसका सही जवाब है पद्म भूषण और ये भारत सरकार ने जैनेन्द्र जी को 1974, 1974 में दिया था। जैनेन्द्र कुमार जी का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? गुजरात के, अलीगढ़ में, ग्वालियर में या भोपाल में? बड़ा इजी है, बाकी सब तो उत्तर प्रदेश से बाहर है, अलीगढ़ में हुआ था। जड़ की बात जैनेन्द्र कुमार जी की किस विद्या की रचना है? निबंध की, कहानी की, उपन्यास की या रेखा चित्र की? बच्चों इसका सही जवाब है जड़ की बात जो है वो एक निबंध विद्या की रचना है इनकी। जैनेन्द्र कुमार जी का महत्वपूर्ण निबंध कौन सा है? पाजेब, समय और हम, जड़ की बात या बाजार दर्शन? तो बच्चों इसका सही जवाब है जैनेन्द्र कुमार जी का महत्वपूर्ण निबंध बाजार दर्शन है। हिंदी में प्रेमचंद के बाद सबसे प्रसिद्ध कथाकार कौन है? हरिवंश राय बच्चन, विष्णु खरे, जैनेन्द्र कुमार या धर्मवीर भारती? बच्चों सही जवाब है जैनेन्द्र कुमार जी। और ये बच्चों पार्ट वन का लास्ट एमसीक्यू क्वेश्चन है। आशा करता हूँ ये आपको हेल्प करेगा और आप इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक भी ज़रूर करेंगे। आखिरी क्वेश्चन करते हैं, जैनेन्द्र कुमार जी का जन्म कहाँ पे हुआ था? राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में या मध्य प्रदेश में? सही जवाब है उत्तर प्रदेश में। और बच्चों thank you for watching this video and thank you for liking my videos. I wish you all the success and good luck for your exam and life.